Hello friends, welcome to Toshi kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं रस्क, जिसे हम टोस्ट भी कहते हैं। ये हम आज घर में ही बनाएँगे। घर में ही हम मार्केट से भी अच्छा रस्क कैसे बना सकते हैं, ये मैंने इस वीडियो में बताया है, इसलिए आप वीडियो को पूरा और लास्ट तक देखें और स्टेप फॉलो करें। यदि आप वीडियो में दिखाई हुई स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो आप बिल्कुल ऐसे ही रस्क बना पाएँगे। मैं यहाँ पर आपको टोस्ट को तोड़ के दिखाती हूँ। ये बिल्कुल बेकरी के जैसे ही टेस्टी बने हैं और क्रंची भी बनी है। आप पास में से देखिए, बिल्कुल जाली भी है इसमें। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक बाउल लिया है और उसके अंदर एक चुटकी नमक लिया है। नमक को जब हम मीठे में ऐड करते हैं तो मीठे का स्वाद उभर के आता है। साथ ही मैंने इसमें दो बड़े चम्मच चीनी ऐड की है। चीनी आप पीसी हुई भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने one four cup milk powder मिलाया है। अब मिल्क पाउडर और शुगर और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके लिए मैंने आधा कप दूध लिया है। इसे अच्छे से मिक्स करके आप अलग रख दीजिए। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे, उसके अंदर हम दो कप मैदा ऐड करेंगे। यदि आप चाहें तो हाफ मैदा और हाफ व्हीट फ्लोर भी यूज़ कर सकती हैं। मैंने यहाँ दो कप मैदा लिया है और हाफ कप सूजी डाली है। सूजी से आपका जो रस्क है वो क्रंची होगा। यहाँ मैंने एक छोटा चम्मच ड्राई ईस्ट यूज़ किया है। अब हम इन सभी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिल्क पाउडर डालने से आपका जो टोस्ट बनेगा उसमें मिल्क का अच्छा टेस्ट आएगा, जिसे हम कहते हैं कि मिल्क बिस्किट, Milk toast, इसलिए हमने इसमें मिल्क पाउडर यूज़ किया है। अब हम इसमें दो चम्मच बटर का या घी का यूज़ करेंगे। मैंने यहाँ पर बटर यूज़ किया है जो मेल्ट किया हुआ है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। बटर को मैदे में, सूजी में अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। जैसे हम मोहिन लगाते हैं वैसे ही आपको पहले इसमें मोहिन लगा देना है। उसके बाद इसमें दूध या पानी से इसका बैटर तैयार कर लेना है। आई I mean mean इसका आटा गूँथ लेना है। मैंने यहाँ मिल्क से इसका आटा लगाया है, आप चाहे तो पानी का यूज़ कर सकते हैं। आटे को थोड़ा सॉफ्ट लगाना है, आपको यहाँ पर इसे ज़्यादा गूँथना नहीं है, सिर्फ इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसे ढक कर एक घंटे के लिए अलग रख दीजिए, जिससे ये फूल जाएगा, क्योंकि हमने इसमें ड्राई ईस्ट का यूज़ किया है, वो इसे फुला देगा।
करीब एक से डेढ़ घंटे के बाद यहाँ देखिए हमारा जो आटा है वो फूल के तैयार हो गया है। अब हम इसकी एयर, इसमें से जो एयर भर गई है अब उसे हम निकाल देंगे। कभी भी जब आप ब्रेड बनाएं या रस्क बनाएं तो आटे को उंगलियों से ना गूँथ के उसे पटक पटक के ही उसकी एयर निकालें। इस तरह आप उसे पटके और उठाएं। इसी, इससे आपका आटा और लचीला हो जाएगा और आपका जो रस्क हैं या बिस्किट्स हैं वो बहुत अच्छे बनेंगे। इसी तरह कुछ स्टेप जो होती है वो हम बिस्किट्स में भी यूज़ करते हैं। अब हम इसके अंदर चीनी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर पाउडर चीनी का यूज़ किया है और इसे हम अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। बटर और चीनी हम थोड़ा-थोड़ा बाद में ऐड करेंगे। जब हम आटा लगाएंगे उसी वक्त हमें पूरा बटर और चीनी यूज़ नहीं करनी है। आटे को जब हम पटक पटक के सेट करेंगे उसी वक्त आपको चीनी और बटर का यूज़ करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से करीब 10 मिनट तक पटक पटक के पूरा सेट कर लिया है। इसी से आपका जो रस्क हैं वो टेस्टी बनेंगे और उसमें अच्छा स्पंज आएगा, जाली आएगी और उसके बाद ही हम जब इसे डबल बेक करेंगे तो वो क्रंची होंगे। यदि आटा आपके हाथ में चिपक रहा है तो आप बीच-बीच में बटर का हाथ लगाते जाएं और उसे अच्छे से पटक पटक के सेट कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पर उस आटे के दो भाग कर लिए हैं। मेरा आटा यहाँ पर थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा ज़्यादा गीला हो गया है, इसलिए जब आप स्टार्टिंग में इसमें दूध या पानी मिलाएंगे तब थोड़ा सा मुझसे कम मिलाइएगा। मैंने थोड़ा सा पानी ज़्यादा मिला दिया है जिससे मुझे इसे सेट करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक भाग लिया है और उस पर बटर लगा के हाथ से पूरा उसे रोटी जैसा फैला लिया है। आटा आपके हाथ में लगे तो आप बीच-बीच में हाथ को बटर में करते जाइए और उसके ऊपर बटर फैलाते जाएंगे तो आटा आपके हाथ में लगेगा भी नहीं और आप इजीली इसकी एक मोटी रोटी हाथ से बना पाएंगे। रोटी बनके तैयार हो गई है। आप इसके कोने कोने भी अच्छे से सेट कर दीजिए, इक्वल कर लीजिए। उसके बाद हम इसे धीरे-धीरे फोल्ड करते जाएंगे। यदि आटा ज़्यादा गीला हो जाएगा तो आपको इस यहाँ पर आके आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है जो मुझे हो रही है। आटा नीचे चिपक रहा है, फिर भी आप उसे बटर लगाते जाइए और सेट करते जाइए। जब आटा पूरा रोल हो जाए आपको इस तरह से आटे को चिपका देना है जिससे कि इसकी जो फोल्ड हमने की है वो खुले नहीं।
ये देखिए, मैंने चारों तरफ से उसे अच्छे से चिपका दिया है और हाथ में बटर लगा के ट्रे पर भी थोड़ा सा उसे लगा दिया है या हमने ग्रीस कर दिया है। अब हम इस रोल को लेंगे और हमारी बेकिंग ट्रे के ऊपर रख देंगे। इसी तरह हम दूसरी लोई का भी हाथ से फैलाकर रोटी तैयार कर लेंगे और उसे भी फोल्ड करके एक उसका रोल बना लेंगे और कॉर्नर उसके हाथ से चिपका देंगे। यदि आप, अगर आप यहाँ पर कॉर्नर को चिपकाते नहीं हैं रोल से तो वो बीच में खुल जाएंगे बेक होते वक्त, इसलिए आपको यहाँ से अच्छे से चिपका देना है। चारों तरफ से अच्छे से चिपका देने के बाद अब हम इस रोल को भी बेकिंग ट्रे पे रख देते हैं और उसके बाद इसे ढक कर आपको कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए और छोड़ना है, जिससे कि ये वापस से फूल जाएगा और बाद में आप इसे बेक करेंगे। अब हम इसे किसी कपड़े से ढक देते हैं और आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए फिर से रख देते हैं। आधा घंटा हो गया है। अब आप देखिए, आपने जो रोल बनाए हैं वो थोड़े और फूल गए हैं। अब ये बेक होने के लिए तैयार है। अब हम इसे माइक्रोवेव में 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए बेक करेंगे। आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। करीब 15 मिनट हमने माइक्रोवेव में इसे बेक किया है। इसमें बहुत अच्छे से ऊपर ब्राउन कलर की लेयर आई है और ये नीचे से भी पका है। अभी ये गर्म है इसलिए अभी हम इसे रख देते हैं। आप इसे उठा के भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए, नीचे और ऊपर दोनों साइड से बहुत अच्छा पका है और बीच में भी काफ़ी सॉफ्ट है। अभी ये गर्म है इसलिए अब इसे हम एक जाली के ऊपर रख देते हैं और ठंडा होने के बाद इसे हम टोस्ट के साइज़ में कट करेंगे। ब्रेड हमारा ठंडा हो गया है। अब मैं इसे टोस्ट के आकार में छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। ब्रेड को कट करने के बाद आप वापस से बेकिंग ट्रे में इन रस्क को जमा लीजिए और उसे 12 से 15 मिनट के लिए आपको वापस से 180 डिग्री पर आपको बेक करना है। बट 5 से 6 मिनट के बाद आप वापस से ब्रेड को टर्न कीजिएगा ताकि दोनों साइड से पक जाएं और 10 से 12 मिनट में ही लगभग पक जाते हैं और क्रंची भी हो जाते हैं। मैंने यहाँ पर 180 डिग्री पर माइक्रोवेव को सेट कर दिया है और ट्रे को अंदर रख दिया है जिससे ये अच्छे से बेक हो जाएंगे। करीब 5 से 6 मिनट के बाद हम ट्रे को वापस निकालेंगे और रस्क को टर्न करेंगे और फिर से इसे बेक होने देंगे। 12 से 13 मिनट में ये अच्छे से बन के तैयार हो जाते हैं।
यदि आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप कढ़ाई में इस तरह से बेक कर सकती है। आप कढ़ाई के अंदर नमक रखिए। नमक को काफ़ी टाइम मैंने यूज़ किया है, इसलिए इसका कलर ब्राउन दिख रहा है। नमक को बेक, नमक रखिए, उसके आप रिंग रखिए और इस तरह आप रस को ट्रे में जमा दीजिए और इसे कवर करके वही आप 10 से 12 मिनट के लिए बेक करें। ये देखिए, करीब 14 मिनट के बाद ही मैंने इसे निकाल लिया है। बीच में मैंने इसे ओपन किया था ताकि मैं टर्न कर सकूँ और यहाँ मेरे जो रस्क हैं काफ़ी अच्छे तरह से बेक हो चुके हैं। यह देखिए आप, ये देखिए इसका कलर, इसका साइज़ बिल्कुल बेकरी के जैसा ही है और खाने पे जो इसका टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा है। आप यदि इसे किसी गेस्ट को देंगे तो वो भी सोच नहीं पाएंगे आपने घर में बनाया है। ठंडे होने के बाद आप इसे तोड़ के देखिए, हमारे रस्क बिल्कुल मार्केट की ही तरह दिख रहे हैं। लग ही नहीं रहा है कि आपने इसे घर में बनाया है और जब आप इसे खाएंगे तो आपको टेस्ट भी इसका बहुत ही अच्छा लगेगा। घर में बने हुए रस्क को आप गर्मा गर्म चाय या कॉफ़ी के साथ इंजॉय कीजिए। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल toshi kitchen को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पेज toshi kitchen को फॉलो करना ना भूलें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching my video. Bye bye.